नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जो VVPAT है उसको लेकर फिर से बहस होनी स्टार्ट हो गई है। तो हम सबसे पहले तो जानेंगे कि VVPAT होती क्या है और इसको लेकर बहस हो रही है तो क्यों हो रही है। क्योंकि देखिए, अब आप EVM के बारे में आपने जानते ही होंगे, Electronic Voting Machine. तो जो भी पार्टी जो है इलेक्शन में हारती है तो वो बार-बार इल्ज़ाम लगाती है कि देखिए EVM को hack कर लिया गया, EVM को hack कर लिया गया। अब EVM को hack का बहाना छोड़कर अब बात आ रही है कि VVPAT. अब VVPAT को लेकर एक नई बहस आ रही है कि वो उसमें क्या है कि VVPAT में जो भी आपको पर्ची दिखाई जाती है उनकी गिनती हो। तो इसको लेकर Election Commission of India का क्या कहना है, सुप्रीम कोर्ट के क्या आदेश हैं, तो इन सब चीज़ों को हम बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, काफ़ी बार ये सवाल उठते आए हैं कि EVM जो मशीन है, Electronic Voting Machine जो है, क्या वो रिलायबल है, क्या हम उसके ऊपर यकीन कर सकते हैं? यहाँ पर काफ़ी सारी जो पार्टीज़ हैं, आप किसी की भी बात कर लीजिए, अभी फ़िलहाल सत्ता के अंदर BJP है, BJP जीतती आ रही है, तो वो ये नहीं बोलेगी कि EVM को hack कर लिया गया है। अब Congress हार रही है या दूसरी पार्टीज हार रही है तो वो बार-बार बोलेंगे कि देखिए EVM को hack कर लिया गया है। ये हम आम न्यूज़ में सुनते भी आ रहे हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ कि Congress के जो एक नेता हैं Jairam Ramesh, ये मुख्य चुनाव आयुक्त जो है Rajiv Kumar को एक पत्र लिखते हैं और उनसे एक रिक्वेस्ट करते हैं कि वो VVPAT के ऊपर अपनी टीम को लेके आना चाहते हैं, INDIA bloc की एक टीम को लेके आना चाहते हैं। इंडिया यहाँ पर भारत से मतलब नहीं है, INDIA ये एक अपोजिशन का एक अलायंस है। Congress ने काफ़ी सारी अपोजिशन पार्टीज को मिलकर एक अलायंस बनाया गया है। तो कहा गया है कि इस पार्टी के साथ क्या है, इन अलायंस के साथ हम कुछ लोगों को लेकर आएंगे और आपसे मिलना चाहते हैं। और क्यों मिलना चाहते हैं, वो ये चाहते हैं कि देखिए जो VVPAT है उसमें जो भी पर्चियां आती हैं, जो भी इलेक्शन होता है तो वहां पर EVM में जो भी कोई व्यक्ति अपना वोट डालता है, अरे चल नहीं रहा क्या, एक मिनट, जो भी कोई व्यक्ति अपना वोट डालता है तो EVM के साथ जो VVPAT जो एक मशीन लगी होती है, तो यहाँ पर जो पर्ची इसमें हमें दिखाई जाती है तो उसकी भी काउंटिंग हो, 100% सत्यापन का आह्वान किया था, एक resolution पास किया था, उसको लेकर ये जो है मिलना चाहते हैं Election Commission of India से। तो यहाँ पर ये बात इन्होंने बोल दी। अब फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये VVPAT क्या है इसको जान लेते हैं, इसकी शुरुआत कब से हुई, ये आइडिया कब से आया, क्या EVM को hack किया जा सकता है। देखिए EVM को एक hack किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता, एक इसके लिए तो एक अलग से वीडियो बनेगी, क्योंकि उसके अंदर एक कार्य प्रणाली आपको समझाई जाएगी कि जब इलेक्शन होते हैं तो EVM कैसे बाहर निकाली जाती है, तो यहाँ पर उसकी कैसे सिक्योरिटी रखी जाती है, उसके अंदर कोई एक नंबर, आईडी नंबर होता है, ये बिना इंटरनेट के चलती है, टेम्पर फ्री होती है, मतलब इसके अंदर टेम्परिंग नहीं की जा सकती, कोई भी फ्रिक्वेंसी इसको आ, मतलब रोक नहीं सकती कार्य करने से। तो ये सारी चीज़ें जो हैं एक अलग वीडियो में समझाई जा सकती हैं।
देखिए, थोड़ा बहुत मैं आप लोगों को बता देता हूँ। देखिए, मैं भी कुछ गौर मैं भी खुद गवर्नमेंट जॉब में हूँ, तो जहाँ पर मैं गवर्नमेंट जो एम्प्लॉई हूँ उनसे जब बात करता हूँ, उनसे जो मैं पूछता हूँ कि क्या EVM के अंदर कोई ऐसी टेम्परिंग की जा सकती है क्या? काफ़ी सारे लोग जो बोलते हैं कि इसके अंदर, अरे इसके अंदर क्या है, EVM के अंदर घोटाला किया गया है, क्या ऐसा पॉसिबल है क्या? तो काफ़ी सारे जो लोग, काफ़ी क्या जितने ही मिलते हैं जो गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं, खुद ऐसे जो लोग हैं जो इलेक्शन के अंदर उनकी ड्यूटी लगती है, तो बोलते हैं कि EVM को छेड़ना नामुमकिन है। मतलब कि खुद सुप्रीम, खुद Election Commission of India ने ये बात बोली थी कि आप दुनिया के किसी भी एक इंसान को ले, किसी भी इंसान को ले आइए जो बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल हो, आप उससे ये मशीन जो है EVM जो है वो हैक करके दिखा दीजिए। तो इससे ज़्यादा देखिए मैं यहाँ पर डिस्कस नहीं करूँगा EVM के बारे में, क्योंकि इसके लिए एक अलग पर्टिकुलर वीडियो बनेगी। यहाँ पर हम बात करेंगे VVPAT की। तो देखिए, जब कोई वोट डालता है तो जो वोटर होता है उसने एक पर्टिकुलर पार्टी को, मतलब मान लीजिए उसने ए पार्टी को वोट डाला है या नहीं डाला है, उसका वोट ए पार्टी को गया है या नहीं गया, तो वो कैसे जांच करेगा? पहले क्या होती थी, एक मशीन होती थी, जैसे कि यहाँ पे देखिए ये जो मशीन होती थी, मान लीजिए ये अल्फा है, अल्फा को उसने वोट डाल दिया, मान लीजिए ए मान लीजिए उसने ए को वोट डाल दिया, तो क्या यहाँ पर ए दिखाई दिया जाएगा? तो ए दिखाई दिया गया है तो यानी कि उसने ए ही पार्टी को वोट डाला है। अगर ए नहीं दिखाई दिया उसने किसी और, तो यहाँ पर गड़बड़ी दिखाई जाती है, एक तरीके से ये होती है। लेकिन हम पहले क्या होता था, पहले हमारे पास ये बैलेट यूनिट होती थी। अब इसमें क्या होता था कि हमने कोई वोट डाला, यहाँ पे एक लाल बत्ती जल गई। एक्चुअल में यहाँ पे तीन यूनिट होती हैं, एक बीयू होती है, एक VVPAT होती है, एक सीयू होती है, कंट्रोल यूनिट। वो कंट्रोलिंग ऑफिसर के पास होती है। आप यहाँ पर जैसे ही वोट डालेंगे वो वहां पर कंट्रोलिंग ऑफिसर के पास जाती है। जब वो वहां पर वो चीज को क्लियर करता है, ये चीज इसलिए होती है क्योंकि यहाँ पर एक इंसान एक से ज्यादा वोट ना डाल पाए, तो तीन यूनिट यहाँ पे कनेक्ट होती हैं। ये आप लोग जानते हैं, ये आपके सामने ही होती है। एक कंट्रोलिंग यूनिट भी होती है, वो एक अलग से होती है। तो यहाँ पर पहले स्टार्टिंग में क्या हुआ था, EVM के अंदर सिर्फ हमें ये ही दिखाई दिया जाता था। यहाँ पे हमने वोट डाल दिया, एक हम मान लेते थे कि ये वोट डल गया है, यहाँ पे लाल बत्ती जल जाती थी। लेकिन अब यहाँ पर क्या हुआ, पर्ची हमें दिखने लग गई जो सात सेकंड तक यहाँ पे रहती है, जिससे हमें ये पता चलता है कि EVM में जो हमने वोट डाला है वो उसी पार्टी को दिया गया है। मान लीजिए आपने ए पार्टी को डाला तो ए ही पार्टी को वो वोट गया है, और ये पर्ची सात सेकंड के लिए आपके सामने स्क्रीन पर रहती है। और बाकी फिर क्या होता है, ये पर्ची इसी बॉक्स में रह जाती है, आप इसको निकाल नहीं सकते, आप इसको घर नहीं ले जा सकते। तो ये बात हो गई यहाँ पर। तो ये होती है EVM. तो यहाँ पर सबसे पहले वीवीटी का विचार जो है वो 2010 में सामने आया था। ये ट्रांसपेरेंसी के लिए आया था कि भाई देखिए आप सबके सामने जो है ट्रांसपेरेंसी रखी जा रही है, जितना हो सके ट्रांसपेरेंट एक इलेक्शन किया जाए। अब ये नहीं है कोई एक पर्टिकुलर पार्टी ही इसको कंट्रोल करती है। देखिए जब EVM आती है ना तो उसके अंदर सारी उसकी सील लगी हुई है, वो मशीन कैसी है, सारी चीज़ें चेक होती हैं, चौबीसों घंटे वो इसके अंदर क्या कहते हैं कि कैमरे की निगरानी में रहती हैं। कोई भी पार्टी, कोई भी अपोजिशन पार्टी जाके उसको चेक कर सकती है, वो सारी रिकॉर्डिंग जो होती है कैमरे की वो चेक कर सकती हैं, इतना ट्रांसपेरेंट रखा जाता है। तो यहाँ पर 2010 के सामने आया था ताकि ये मामला जो VVPAT का जो लाया जाए, ये विचार जो वो 2010 में आया था ताकि और ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी बनी रहे।
तो यहाँ पर 2013 में नागालैंड के नागसन विधानसभा में सबसे पहले VVPAT का यूज किया गया था। 2019 में लोकसभा के आम चुनाव में इसका 100% EVM का चुनाव, मतलब कि EVM के साथ क्या हुआ था, VVPAT लगा दिए गए थे। देखिए एक EVM है, फिर VVPAT है, इन चीज़ों को लगा दिया गया था। अब काफ़ी सारे जो आपके, आपने सुना होगा कि बार बार बोल रहे हैं कि बैलेट पेपर लाया जाए, बैलेट पेपर लाया जाए, वो चीज़ अब पॉसिबल नहीं हो सकती। आप देखिए कि बैलेट पेपर के लिए एक पर्टिकुलर चीज़ होती है कि आप वो कागज़ वाली चीज़ लेके आएंगे, उसमें बूथ कैप्चरिंग होती है। अब इसमें देखिए EVM के अंदर बूथ कैप्चरिंग तो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि अगर किसी ने इसको हैक भी कर, मतलब हैक नहीं, इसको किसी ने कैप्चर भी कर लिया, मान लीजिए EVM लेके जा रहे हैं कोई गाड़ी, उसके ऊपर किसी ने हमला करके इस EVM को अपने पास ले लिया, तो वो कुछ नहीं कर सकता इसका, उसके लिए तो ये जीरो है, शून्य है, कुछ नहीं हो सकता उसके लिए। क्योंकि यहाँ पर देखिए मैंने कहा ना EVM को समझाने के अलग से वीडियो बनेगी, तो यहाँ पर ऐसा समझ लीजिए इसकी दो चाबी होती हैं, एक अलग पार्टी के पास रहती है, एक अलग पार्टी के पास रहती है, तब जाके ये EVM चलती है। एक सिंपल भाषा के अंदर मैंने समझाया। मान लीजिए किसी ने इसको चुरा भी लिया तो भी इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते, वो इसको तोड़ फोड़ सकते हैं, इससे ज़्यादा और उसका कुछ नहीं हो सकता। इसमें जैसे देखिए इतनी आपको सिक्योर चीज़ दी जा रही है। ये बार बार जो लोग बोलते हैं ना कि EVM को हैक कर लिया गया, EVM को हैक कर लिया गया, कुछ टाइम पहले दिल्ली विधानसभा के अंदर एक नेता जो है EVM का एक मॉडल चक के लेके आते हैं, जिसमें वो कहते हैं कि देखिए EVM को ऐसे हैक किया जाता है, जबकि वहां पर वो एक कॉपी थी, EVM की कॉपी थी। तो क्योंकि देखिए काफी सारे जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, यहाँ पर EVM के एक डुप्लीकेट कॉपी भी मिलती है, उनके पुर्जे भी मिल जाते हैं, आप चाहें तो वो भी घर पे भी बना सकते हैं। लेकिन जरूरी आप वो नहीं कि आपने वो EVM जो ओरिजिनल जो election commission of election commission जो यूज करते हैं आपने वही बना ली है, वो हैक करके दिखाए तब जब बात माने। तभी तो Election Commission of India ने कहा था कि अगर आपको EVM hack करनी है तो आप आइए, हम आपको खुली चुनौती देते हैं, आप EVM को हैक करके दिखा दीजिए। कोई पार्टी नहीं गई, कोई सिंगल पार्टी नहीं गई। ये जो ECI ने, Election Commission of India ने जब ये बात बोली थी, कोई सिंगल पार्टी नहीं गई इस चुनौती को स्वीकार करने के लिए, क्योंकि ऑब्वियसली कोई जाती तो उसकी किरकिरी होती, क्योंकि उससे EVM hack नहीं होती। तो यहाँ पर ये सब चीज़ें होती हैं। तो ये बात होती है। अब EVM तो हैक नहीं हुई, अब क्या करें? अब तो एक काम करते हैं ना कि VVPAT को हम ले आते हैं, उसको चर्चा के अंदर ले आते हैं। अब उसको चर्चा में कैसे लेकर आए जाए, ये देखिए ये सब चीजें मैंने आप लोगों को समझा दी हैं। तो वर्तमान में देखिए कितने प्रतिशत VVPAT पर्चियों की गिनती की जाती है। अब क्या होता है कि Election Commission of India क्या करती है कि मान लीजिए कि किसी विधानसभा के अंदर, किसी कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर एक चुनाव होता है, चुनाव होता है मतलब मान लीजिए पांच कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर चुनाव हुआ, इसमें ECI कहती है कि आप इन पांचों में से दो EVM जो है, EVM उनके साथ जो VVPAT है, VVPAT है, उनकी गिनती कर दी है। मतलब कि EVM में मान लीजिए 100 वोट डले ए पार्टी को, और 90 वोट डले बी पार्टी को। तो VVPAT के अंदर, VVPAT के अंदर भी तो ऐसा ही होता होगा ना कि भाई इसके अंदर ए पार्टी के 100 पर्ची आई होंगी, ए पार्टी की 100 पर्ची आई होंगी और 90 पर्ची बी पार्टी की आई होंगी। तो इनको जरा काउंट करिए कि क्या ये सही एक्यूरेट है या नहीं। तो ये सब चीजें बात बोली जाती है। और इसमें चुनाव आयोग ने 2018 के अंदर जो इंडियन स्टैटिस्टिकल, स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट है उसको ये बात बोली थी कि आप ये सब गणना करके हमें दीजिए, और ये बात सुप्रीम कोर्ट को ECI ने बोली भी थी कि हमने ये सब चीज़ें कराई भी हैं। अब देखिए ECI ने इस मुद्दे पर चर्चा के लिए राजनीतिक दलों से मुलाकात भी की, जहां ये बात बोली जा रही थी कि ना 10% से आप काम नहीं चलेगा, 100% गिनती की मांग उठी थी। फरवरी 2018 में ECI ने प्रत्येक विधानसभा में एक रैंडमली, एक रैंडमली आप कोई भी मतदान से VVPAT की पर्चियों को गिन सकते हैं। मतलब कि ये 2018 की बात है। 2019 में क्या हुआ, चंद्रबाबू नायडू ने एक याचिका के द्वारा सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद ये कर दिया था कि 5 मतदान केंद्रों तक ये बात बढ़ा दी गई थी। पहले एक हुआ करती थी, एक मतदान केंद्र से आप EVM उसके साथ जो VVPAT है उसकी गिनती करा सकते हैं कि ताकि आपको पता चले कि इलेक्शन जो है वो फेयर हुआ है, एकदम सही हुआ है। इस बीच 2019 में चुनाव आयोग को आईसीआई मतलब इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट की रिपोर्ट आती है जिसमें वह बात बोली जाती है कि 479 को रैंडमली चुना जाना चाहिए, तब सब मतलब कि आपको ये पता चल पाएगा कि क्या EVM सही ढंग से काम कर रही है या नहीं कर रही है। ये बात हो गई यहाँ पर। तो क्या hundred percent, hundred percent counting की जा सकती है? ECI ने इस पे क्या कहा? देखिए पिछले साल ECI ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि 4000 से अधिक जो भारत के अंदर विधानसभा की सीटें हैं जिसमें 20,600 EVM VVPAT सिस्टम लिया जाता है यूज के अंदर, उसके अंदर 479 आप बात कर रहे हैं। ईसी, आईसीआई ने कहा है कि, आईएसआई ने कहा है कि इतना नमूने या कहीं कि EVM के साथ इतनी VVPAT को चेक किया जाना चाहिए। ये बात बोली गई कि काफी बड़ा नंबर हो जाता है यहाँ पर। अब यहाँ पर क्या हुआ कि EVM, ECI ने ये सब चीजें की भी, जांच भी की, कुछ जो विधानसभा है, लोकसभा है, वहां पर VVPAT को रैंडमली उन्होंने पिक किया। पिक करने के बाद उन्होंने ये चेक किया कि क्या उम्मीदवार ए को जो वोट डाले गए थे क्या वो उतने ही या फिर जितने उम्मीदवार बी को वोट डाले गए थे क्या इन वोटों के अंदर कोई भी हस्तांतरण यानी ट्रांसफरेंस हुआ है। मान लीजिए कोई ए को वोट डाल रहा है, क्या वो वोट बी को चला गया, या फिर कोई वोट बी को डाल रहा है क्या वो ए को चला गया, क्या ऐसा पॉसिबल हुआ है? तो यहां पर जब बात बोली गई तो इन्होंने कहा कि एक सिंगल, एक सिंगल चीज, देखिए यहां पर चुनाव आयोग ने कहा कि जब तक लोकसभा और विधानसभा चुनाव में 38,156 VVPAT की रैंडमली जांच की गई, कोई कम नंबर नहीं होता, 38,156 VVPAT की रैंडमली जांच की गई और इन्होंने पाया कि एक सिंगल वोट भी किसी दूसरी पार्टी को नहीं डाला गया, उसके अंदर कोई भी आपके अंदर एरर देखने को नहीं मिला, ये बात बोली गई। तो क्या ये 100% नहीं कर सकते क्या? बिल्कुल भी ये चीज़ पॉसिबल नहीं हो सकती, ये ECI ने बोला। क्योंकि देखिए इसके अंदर मैन पावर बहुत ज़्यादा लगेगी और आप इसको रैंडमली ही कर रहे हैं तो इस EVM को लाने का फ़ायदा ही क्या है, क्योंकि इसके अंदर फिर से वही मैन पावर यूज़ होने वाली है और यहाँ पर कहीं ना कहीं मैन पावर जो होगी तो मानवीय त्रुटि की भी इसमें संभावना होती है, तो ये सब चीज़ें सामने आ जाती हैं। तो उम्मीद है कि आज का जो टॉपिक आपको समझ में आया होगा कि VVPAT को लेकर फिर से बहस क्या हो रही है। VVPAT को लेकर फिर से बहस ये हो रही है कि जो अपोजिशन पार्टी है वो ये चाहती हैं कि EVM के साथ साथ जो VVPAT में जो पर्चियां आई हैं उनकी भी गिनती की जाए, ताकि EVM में जो भी डाउट है वो क्लियर हो जाए, लोगों को पता चले कि यहाँ पर जो है कोई भी वोट किसी दूसरी पार्टी को नहीं गए। क्योंकि काफ़ी सारे जो लोग बोलते हैं कि 1 लाख वोट डलने के बाद जो है, मान लीजिए 1 लाख वोट डल गए किसी EVM के अंदर, अब एक लाख एकवां जो वोट है वो एक पर्टिकुलर पार्टी ने अपनी इसके अंदर टेम्परिंग कर रखी है उसके अंदर चला जाएगा, ये बात बोली जाती है। ये ऐसा पॉसिबल हो ही नहीं सकता, क्योंकि इसके लिए EVM को जो बनाने वाला है उसने खुद ने ऐसा कोई सिस्टम बनाना होगा ताकि ऐसा कोई सिस्टम हो कि 1 लाख के बाद 1 लाख हुआ एक वोट जो है वो कि पर्टिकुलर पार्टी को ही जाए। ये चीज़ पॉसिबल नहीं हो सकती। खैर EVM के ऊपर हम फिर कभी डिस्कस करेंगे। आज का टॉपिक बस इतना ही था कि आजकल जो पार्टीज हैं वो क्या मांग कर रही हैं, वो VVPAT की जो पर्ची हैं उनको गिनने की बात कर रही हैं कि आप गिनवाइए इन चीज़ों को। खैर तो बस आज के लिए इतना ही था। वीडियो पसंद आई तो मुझे कैसे बता सकते हैं, लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, वीडियो को शेयर करके। कोई भी आपकी इंक्वायरी या भी कोई क्वेरी हो वो कमेंट सेक्शन ओपन है, वहाँ पर आप लिख सकते हैं, बात कर सकते हैं। पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.